उत्तप्रदेश के हमीरपर जुले में काले हिरन के जुंड दिखाई दे रहे हैं इनको देखकर किसानों को अपनी फस्लों की चिंता सताने लगी है हाला कि वनविभाग ने किसानों से अपील की है कि उन्हें डरने की ज़ौरत नहीं है क्योंकि हिरन फस्तों को नुकसान नहीं पहुचाता बताय जा रहा है कि इस बार काले हिरन के साथ ही चीतर प्रजाती भी देखी जा रही है जानकारों का कहना है कि योगी सरकार की पशुकरूरता कानून के तहत कठोर कारवाई के चलते जंगली जानवरों का शिकार बंद हो गया है जिसके चलते हिरन की तादाद लगातार बढ़ रही है वन विभाग ने अभियान चलाकर किसानों को जागरूख किया और कहा कि हिरन फसलों को नुकसान नहीं पहुचाते इसलिए किसानों को इन से डरने की जरूरत नहीं है पौधा निकलता है खेट में फसल कुछ चौपट कर देते हैं रात न दिन यहीं पर पहरा मानना पड़ते हैं एक खेट को देखने पर दूसरों भागते हैं परसान है इन से पहले एक समझते थी लोगों के जानवाट गाये बाएल यह परसान करते थे उसका सरकार ने दुनने की एक अपनाने की और यह बहुत ही दुरलब है यह बड़ा सवभाग कभी से हैं कि हमारे हमीर्पुर जन्पद में ब्लैक बख है और बांदा में थोड़ा तिन्दवारीन पाये जाता है बाकी अन्य छेत्रों में यह बहुत ही दुरलब हो गया है इसके इसका मुख कारण यह है कि बंदवभाब की सजकता कर्म टानियों की निरनतर गस्त और इनका सिकार ना होने देने के कारण यह जो है स्वच्छंद रूप से जंगलों से बाहर विज़रा कर रहे हैं और विशेश रूप से मैं यह देख रहा हूं कि कोरोना काल में कोरोना काल में जब लोगों सालं आ रहा हैं बाहरेंगे अराया हैं लेकिन पबलिक को इंसे निस्चिंत रहना हैं इनसे किसी प्रकाल की डहन्यक्या हो सकता नहीं है यह फसलों को अनुक्सान नहीं in पहुंचाते लेकिन बंद जीव हमारे जंगलों की हमारे जमीन की आबभुचान है इनको देखके एड्मिशन ओपन रेजिस्ट्रेशन के लिए कॉल करें 9560464170